Hello Friends, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही इजी, सिंपल और इंस्टेंट वेज तवा सैंडविच। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकती हैं या जो बैचलर्स हैं जिनके पास breakfast बनाने का टाइम कम होता है, जिन्हें ऑफिस जाने की जल्दी होती है, वो भी इस रेसिपी को बिना तामझाम के फटाफट से बना सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वेज तवा सैंडविच बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए एक बाउल में एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ उबला हुआ आलू ले रही हूँ। ये हाफ बारीक कटा हुआ प्याज है, एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ गाजर, एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक टेबलस्पून बीट लिया है, एक टेबलस्पून टमाटर, एक हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, हाफ बाउल paneer है छोटे टुकड़ों में कटे हुए, one fourth teaspoon black pepper powder लिया है, हाफ टी स्पून ऑरिगेनो है, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूंगी। अब इन सबको मिक्स कर लूँगी। अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप इसके बिना भी बहुत टेस्टी सैंडविच बना सकते हैं। बस थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दें। अब इस फिलिंग को साइड में रख देती हूँ। मैंने यहाँ पर छः स्लाइस ब्रेड लिया है, आप ब्राउन वाली ब्रेड भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले ब्रेड के ऊपर ये tomato केचप लगा दूंगी। आप tomato केचप में मेयोनीज मिक्स करके भी लगा सकते हैं, या आपके पास ग्रीन चटनी फ्रीज में रखी हो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या शेजवान सॉस भी आप लगा सकते हैं, या ये कहें कि आप अपनी पसंद की कोई भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। अब इस ब्रेड स्लाइस के ऊपर ये फिलिंग डाल दूंगी। फिलिंग मैंने चारों तरफ अच्छे से डाल दिया है। अब इसके ऊपर ये cheese ग्रेट कर दूंगी। अब ये ब्रेड स्लाइस ऊपर से लगा देती हूँ। ये मेरी सैंडविच रेडी है। अब मैं इसे सेक लूँगी। बाकी के सैंडविचेस भी मैं इसी तरह से तैयार कर लूँगी। मैंने एक tawa को गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डाल दूंगी। बटर की जगह आप घी भी ले सकते हैं। अब ये सैंडविच तवे के ऊपर रख देती हूँ। ब्रेड के ऊपर भी बटर स्प्रेड कर दूंगी। एक तरफ से होने देती हूँ। फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पर ही सैंडविच क्रिस्पी होने तक सेक लूँगी। दो मिनट हो गए हैं तो अब मैं इसे पलट दूंगी। अब इसे हल्के हल्के दबाकर अच्छे से सेक लूँगी। मैं तो अपनी सैंडविच tawa पर बना रही हूँ, पर अगर आपके पास सैंडविचर हो तो आप सैंडविचर में बना लें।
देखिए, सैंडविच अच्छा क्रिस्पी हो गया है और कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैं दूसरा सैंडविच भी सेक लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए, सैंडविच मेरी रेडी हो गई है। तो अब मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। तो देखा ना आपने कितना इजी है इसे बनाना। बच्चे बड़े सभी खुश हो जाएंगे इसे खाकर। तो आप कब ट्राई कर रहे हैं इस वेज तवा सैंडविच को, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।